हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं अभी जो चालू है बिग बैश लीग 2022 और 23, इसका जो अड़तीसवां मुकाबला खेला जाने वाला है मेलबर्न स्टार्स और Adelaide स्ट्राइकर्स के बीच में। मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा इस match में इन दोनों टीम में से कौन सी टीम विन करेगा। दोस्तों मैं आपको हर match की तरह इस match के भी शुरू से लेकर लास्ट तक ये match कैसा खेला जाएगा, क्या क्या होने वाला है, इसका सारा अपडेट्स मैं आपको देने वाला हूँ। दोस्तों ये सारा अपडेट आप ध्यान में रखेंगे तो आपको match में बहुत सारा प्रॉफिट मिलेगा। इसलिए दोस्तों हमारे इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, स्किप मत करना। अब यार वीडियो को बीच बीच में स्किप करेंगे तो आपको समझने में भी प्रॉब्लम होगा। तो दोस्तों वीडियो को आप पूरा वॉच करना, हमारे गारंटी आपको यहीं से ही पता चल जाएगा ये match कैसा होने वाला है। तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और शुरू करते हैं। दोस्तों ये match आपको इंडियन टाइम के हिसाब से 12 जनवरी को दोपहर के एक बजकर पैंतालीस मिनट पे शुरू होता हुआ दिखेगा। आप यार यहाँ पे इन दोनों ही टीम को देखोगे तो इन्होंने इस बिग बैश के सीजन में आठ आठ नौ नौ match खेल के आ चुके हैं। अब यार यहाँ पे मेलबर्न स्टार्स को देखोगे तो इन्होंने इस सीजन में नौ match खेल चुके हैं, लेकिन इस सीजन में इनको इतना सफलता नहीं मिला। इनके पास यार बहुत जबरदस्त बल्लेबाज के साथ साथ गेंदबाज भी है, यार बहुत अनुभवी खिलाड़ी इनके पास भी है, जैसे कि मार्कोस स्टोइनिस है। इन्होंने पिछले match में 35 बॉल में चौहत्तर रन बना लिए थे। बल्लेबाजों के साथ साथ यार इनके पास बहुत बेहतर गेंदबाज भी भरे पड़े हैं, बेस अगर भी है, हैरी थरंटन भी है। इनके पास यार बहुत दिग्गज खिलाड़ी होने के बावजूद इस वाली सीजन में इनका प्रदर्शन कुछ खास देखने को नहीं मिला। यानी कि इस सीजन में जो नौ match खेले थे उसमें से दो ही match में विन किए हैं, बाकी का सात match में इनको हार झेलना पड़ा है। बाकी आप यहाँ पे Adelaide स्ट्राइकर्स को देखोगे तो इन्होंने इस वाली सीजन में टोटल नौ match खेल चुके हैं। अभी तक इनका प्रदर्शन बहुत बेहतर देखने को मिला है। अभी तक इन्होंने इस सीजन में जो नौ match खेले थे उसमें से यार इन्होंने पांच match में जीत हासिल कर चुके हैं, इन्होंने तीन match में ही हारे हैं। दोस्तों इनको देखोगे तो इनके पास भी बहुत दिग्गज दिग्गज खिलाड़ी भरे पड़े हैं। इनके पास बहुत बेहतर बल्लेबाज है, जैसे हेनरी हॉन्ट है। इन्होंने पिछले match में इकतालीस गेंद में छप्पन की स्कोर बनाए थे। इनके पास भी बहुत अनुभवी बल्लेबाज के साथ साथ इनके पास शानदार गेंदबाज भी है। अब यार दिन भर में चार चार पांच match मैचेस खेले जा रहे हैं। इन सभी match का वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं हो रहा है, उसमें से चुने हुए match की वीडियो ही बनाते हैं। यार दिन भर में जितने भी मैचेस खेले जाते हैं उन सभी match का अपडेट हमारे टेलीग्राम पर ही आता है। टेलीग्राम पर हम इन सारे match को कवर करते हैं। आप अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किए हैं तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे हम toss session, match winner, fantasy team, dream eleven, jackpot और भी कई सारा दुनिया भर का prediction आपको वहाँ पे मिलने वाला है। वो भी यार बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको हमारे चैनल की ओर से बिल्कुल लाइफ टाइम के लिए ही फ्री मिलने वाला है। अब दोस्तों देर किस बात की, जल्दी से हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे बहुत सारा बंदा बहुत सारा प्रॉफिट कमा रहे हैं, आप भी कमाना शुरू कर दें। आपको लिंक कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी यार हमारा इस वीडियो को एक लाइक भी कर देना और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकन को भी क्लिक कर देना। जैसे अभी बिग बैश लीग चालू है यार, बांग्लादेश की लीग भी चालू हो गया है, उसी के साथ यार साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी भी शुरू हो गया है, आगे यार आईपीएल भी आने वाला है। आप हमारे साथ जुड़ जाइए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करके रख लीजिए। आप और हम मिलके इस सारे लीग खेलेंगे, आईपीएल भी खेलेंगे और धूम मचाएंगे और बहुत सारा प्रॉफिट कमाएंगे। अब यार चलिए ये match जहाँ पे खेला जाएगा वहाँ की पिच रिपोर्ट को देख लेते हैं। दोस्तों ये match Melbourne cricket ground stadium में खेला जाएगा। मेलबर्न स्टार्स की ये होम ग्राउंड है। यार इस मैदान में बिग बैश लीग के टोटल बासठ मैचेस खेले जा चुके हैं। यहाँ पे डिफेंड अट्ठाईस मैच हुआ है, बाकी चौतीस मैच यहाँ पे चेस भी हुआ है। इस मैदान की जो एवरेज स्कोर है ना दोस्तों, ये पहले इनिंग्स में 160 देखने को मिला है, बाकी सेकंड इनिंग्स में एक देखने को मिला है। इन दोनों के बीच में जो एवरेज स्कोर की गैप है वो सोलह रन की ही गैप है। इसी हिसाब से दोस्तों इस वाली मैदान में चेस वाली टीम का थोड़ा ज्यादा दबदबा देखने को मिला है। अभी जो बिग बैश लीग चालू है इस सीजन में इस वाली मैदान में तीन मैच खेले जा चुके हैं। यार इन तीन मैच में से यहाँ पे पहले बैटिंग करने वाली टीम दो मैच में जीत हासिल किए हैं, बाकी सेकंड बैटिंग करने वाली टीम एक मैच में जीत हासिल किए हैं। इस आंकड़े से भी दोस्तों पता चलता है ये वाली मैदान खाली चेस वालों को ही सपोर्ट नहीं कर रहा है, पहले बैटिंग करने वाले टीम को भी सपोर्ट करता है। अब यार बाउंड्री के कंडीशन को देख लेते हैं ये कैसा रहने वाला है। दोस्तों ये वाली मैदान बल्लेबाजों के लिए बहुत सुटेबल है। यहाँ पे अभी तक बल्लेबाजों का बहुत बेहतरीन पारिया देखने को मिला है। यहाँ पे फास्ट गेंदबाजों का गेंद एक्स्ट्रा बाउंस भी होता है। यहाँ पे बीस ओवर तक का जो स्कोर आपको 160 के करीब देखने को मिलेगा। अब यार बात कर लेते हैं इस मैच की सेशन के बारे में। ये सारा सेशन को आप थोड़ा ध्यान में रखिएगा, क्योंकि दोस्तों ये सारा सेशन आपको मैच में प्रॉफिट दिलाने में शानदार रोल प्ले करने वाला है। आपको यहाँ पे छह ओवर तक का जो स्कोर 140 से एक देखने को मिलेगा। दस ओवर तक 170 की स्कोर, ओवर तक यहाँ पे 110 से 115 की स्कोर, बाकी 20 ओवर तक आपको 160 से एक सौ पैंसठ की स्कोर देखने को मिलेगा। इस मैदान की एक सेफ स्कोर भी है, वो है दोस्तों 170। क्योंकि दोस्तों इस मैदान की एक इंटरेस्टिंग चीज देखने को मिला है, इस वाली मैदान में 170 का स्कोर अभी तक पांच साल के अंदर दो ही बार चेस हो पाया है। दोस्तों इस मैदान में पहले इनिंग्स में 170 या 75 की स्कोर बन जाता है तो इस स्कोर को चेस करना बहुत कठिन हो जाएगा। अब यार बात करेंगे बाउंड्री के डायमेंशन के बारे में। दोस्तों ये बाउंड्री बहुत बड़ा बाउंड्री है। बाउंड्री का जो स्ट्रेट बाउंड्री, जो सामने का बाउंड्री है वो सतहत्तर मीटर का है, पैंसठ मीटर यहाँ का ऑफ साइड है। यहाँ के यार डीप मिड विकेट बहुत लॉन्ग है जो इक्यासी मीटर का है। अब यार बात कर लेते हैं इन दोनों टीम के Playing11 के बारे में। इनके Playing11 में से कौन से कौन से दिग्गज खिलाड़ी खेलने वाले हैं। यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे मेलबर्न स्टार्स की Playing11 की, तो इनके ओपनिंग में आपको दिखने वाले हैं जो क्लेयर के साथ Tom Rogers, Hilton Catweth, Beau Webster, Nick Larkin, James Seymour, Nathan Coulter-Nile, Clint Hinchliffe, Luke Wood, Liam Hatcher और एडम जाम्पा। ये सारे खिलाड़ी मैदान में आपको नजर में आएंगे। अब यार देख लेते हैं Adelaide Strikers की Playing11 को। इनके ओपनिंग में आपको दिखने वाला है मैथ्यू शॉर्ट के साथ रियान गिब्सन, इनके बाद Chris Lynn, Adam Hose, Colin de Grandhomme, Thomas Kelly, Harry Nelson, Ben Manenti, Cameron Boyce, Wes Agar और आखिरी में हैरी कैनवे खेलते हुए आपको नजर में आएंगे। अब बात कर लेते हैं इन दोनों टीम की हेड टू हेड के बारे में। यहाँ पे दोस्तों हेड टू हेड की हिस्ट्री ये बयां करती है। इन दोनों टीम के बीच में टोटल 16 मैच खेले जा चुके हैं। इन 16 मैच में से Adelaide Strikers ने 8 मैच में जीत हासिल किए हैं और वैसे ही मेलबर्न स्टार्स ने भी 8 मैच में जीत हासिल किए हैं। इनके बीच में अभी जो लास्ट के 5 मैच खेले गए थे, इन 5 मैच में से Adelaide Strikers ने 2 मैच में जीत हासिल किए हैं और मेलबर्न स्टार्स ने 3 मैच में जीत हासिल किए हैं। दोस्तों पिछले सीजन में इन दोनों के बीच में 2 बार आमना सामना हुआ था। उन दोनों मैच में से दोनों ही टीम एक एक मैच में जीत हासिल किए थे। यहाँ पे दोस्तों हेड टू हेड के हिसाब से मेलबर्न स्टार Adelaide Strikers से थोड़ा आगे दिख रहा है। दोस्तों, ये वाली match बहुत शानदार match और कांटे की टक्कर match होने वाला है। आप और हम मिलकर इस match की बहुत मजा लेने वाले हैं। और आप हमारा टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं तो अभी जुड़ जाइए, बहुत प्रॉफिट भी बनाने वाले हैं। और हमारे इस वीडियो को एक लाइक भी कर देना और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करना मत भूलिएगा। अब यार हर match की तरह इस match की भी मैं आपको तीन चार prediction देता हूँ। इन सारे prediction को आप देखे होंगे, match में अस्सी टका सही बैठता है। दोस्तों, इस match की पहला prediction में ये रहेगा, यहाँ पे फास्ट बॉलर अस्सी परसेंट विकेट लेते हुए आपको दिखेंगे। दूसरे prediction में मेलबर्न स्टार की ओपनिंग फेल होते हुए आपको दिखेगा। तीसरे prediction में दोस्तों ये बहुत ज्यादा स्कोरिंग वाला match नहीं बनेगा। अब लास्ट prediction में इन दोनों टीम में से इस match को कौन सी टीम विन करेगा इसके बारे में बता देता हूँ। दोस्तों, यहाँ पे सारे स्टेक्स को चेक करने के बाद, पूरा एनालिसिस करने के बाद Adelaide Strikers ही इस match को विन करने वाला है। तो हमने तो हमारा विनर टीम दे दिए हैं। आपका क्या राय है, आपका कीमती राय हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, आप वीडियो में हमारे साथ यहाँ तक जुड़े हैं इसलिए आपको धन्यवाद। दोस्तों, आज का इस वीडियो को यहीं पर अंत करते हैं, फिर मिलते हैं शानदार और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक जय हिंद।